पारे सामनी कितनी भी बड़ी हूँ, हमें अमशा पहरे से ही काम लेना चाहिए और हमें सोच समझकर मित्रता कनी चाहिए, हर किसी पर बनुसान अहीं होना चाहिए मानव और प्रकृति के दोस्ती और उनके निस्वार्थ प्रेम की इस कहानी में एक छोटा सा बालग होता है जिसकी पूरी जिंदगी को प्रकृति से अटेच करके दिखाया गया है इसमें सबसे पहले बच्चा होता है यह एक बालग है यह जब स्कूल जाता है स्कूल से वापस आता है अपने जब भी फ्री होता है टाइम में तो वो जरूर इस पेड़ से मिलने के लिए आता है इस पेड़ के साथ खेलता है इसके बाते करता है बहुत खुश रहता है इसके साथ बैटके जील जो बहरी होती है उसके चमचमाते हुए पानी को देखता है तूपते हुए सूरज को देखता है और बहुत खुश होता है पेड के साथ इसकी बहुत गहरी दोस्ती हो जाती है साथ में दूरों खेलते हैं, रोज स्कूल से आता है, डेकता है, खेलता है बालत, फैर कंधी के साथ में अपट, भोल के साथ में पहला रहा जाता है, तो वह एक जिनदगी में बिजी रहने लगता है। वो अपने दोस्तों के साथ seven, नई दोस्तों के साथ लिलता है, उनके साथ गुमता है पेड में अपरला रह जाता है, पेड से मिलने के लिए नहीं आता है पर एक दिन आता है और बटा हो दा पैसे नहीं होते हैं कि वह आगे पढ़ाय कर सके, कहीं दूर बाहर जूनदे जा सके. तो वह पेड से आता है, पेड उसका काफी अच्छा दोस्त होता है. पेड को बोलता है, पेड से कहता है, तुम मेरे पल ले लो, उन्हें बाजार में बेचाओ, तुम्हें पैसे मिल जाएगी तुम उससे खुश हो जाओगे तो वो पेड से फल लेता है और चला जाता है बेच के अपना जो भी उसको पैसे चाहिए होते हैं उनसे वो काम कर लेता है पर वापस आता है कुछ दिनों के बाद आप कहता हाै मेरे पास और पैसों के मुझे ज़लूरत है अब मैं क्या करो दोस्त पेड कैता है तुम मैरी लगडियां काट लो उनको ले जाओ उनसे कुछ काम कर लो और पैसे कमालो अपनी इच्छां को मत मारो तो वो पैड ले से ला अब कहता है कि मैं इस यहां पे जो ध्रोग धंदे लगे हुए है जो भी कुछ है प्रदूशन से बाहनों से बहुत पॉल्यूशन हो रहा है फेर से कहता है कि मैं सबसे दुखी हो गया हूँ अब मुझे सिर्फ ताजी हवा और सांस लेने के लिए अच्छी हवा चाहिए तो पैड़ के लिए। जो भी कुछ था मैंने अफ।दू में देरिया जिससे तुम खोश हो सको अब म carve तो मैं तुमें हंसे तुम मैं एक तुमें देर्यू सैंस ले सको मैं एकाम फिर्द भी कार सता हूँ तुम मेरे पास बैट कर मेरे जो तना भचा हुए है तुम मेरे री उ फिर बस आराम से देखता है। प्रेट ने उसको सपोर्ट किया, अपरेट करने पे उसको बिढ़ाया, उसको रिलेक्स किया, यह में उसे सच्छा मिलती है कि अपना उसको प्रक्ति को दूशित नहीं करना है।